नमस्कार मित्रों, मैं आचार्य Dharmendra guruji आप सभी का प्यार और ज्योतिषी में स्वागत करते हैं। हम आ गए हैं आपकी सेवा में और आपकी जैसे हम आपसे दूर थे, हम फिर से पुनः अपने जगह पर आ गए हैं। अगर जो भी मेरे व्यूवर्स हैं, जिन्हें भी मेरी आवश्यकता है, आप हमें अब कॉल कर सकते हैं। कॉल कीजिएगा, हम आपका कॉल उठाएँगे और कॉल उठाने के बाद आपकी समस्या का समाधान करेंगे। जिनकी भी जो भी चीज़ का समस्या है, वो समस्या आकर के हमें कॉल पे बताएँ, फ़ोन करके बताएँ, कॉल करके बताएँ, हम उसकी समस्या का समाधान करते हैं। आज हम आपको कुछ ऐसा Dhanteras का प्रयोग बताएँगे कि Dhanteras के दिन आपको करना क्या है माँ काली की छवि के साथ, क्योंकि आने वाला दिन Dhanteras को आपको क्या-क्या चीज़ खरीदना चाहिए और क्या कैसे कौन सा चीज़ खरीदने से आपके घर में तेरह गुना लाभ होता है। देखिए, मैं आपको क्या कहना चाहता हूं और आपको समझाना क्या चाहते हैं। सबसे पहले अगर यदि आप मेरे चैनल में नया है तो सबसे पहले वीडियो को सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर यदि ये जो भी सामग्री हम बताएंगे Dhanteras में खरीदने के लिए, अगर यदि ये सामान अगर यदि आपको अच्छा लगे, सस्ता भी है, अच्छा लगे, तो आप अपने रिश्तेदार में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें ताकि उन्हें भी जो है धन की ज़्यादा से ज़्यादा प्राप्ति हो। आज मैं माँ काली की छवि के साथ मैं आपको जो है जंगली काली इन्हें बोला जाता है, शमशान काली, आज मैं इन्हीं काली के सामने आपको मैं Dhanteras का प्रयोग बता रहा हूँ। Dhanteras में क्या खरीदना चाहिए और कैसे करना चाहिए, इस तरह से मैंने Dhanteras का प्रयोग एक से एक आपको बताते रहेंगे। आप मेरे चैनल में लगे रहिए। Dhanteras में ऐसा ऐसा उपाय बताएंगे, ऐसा ऐसा उपयोग बताएंगे जिससे कि आप पूरे साल तक ज़्यादा से ज़्यादा धन कमा सकते हैं। इतना धन कमाइएगा, इतना मान सम्मान इज्जत मर्यादा मिलेगा जिसका ना कोई हद है ना कोई सीमा है। आप मेरे चैनल में लगे रहिए। अगर नया है तो वीडियो को सब्सक्राइब अवश्य कीजिए। क्या खरीदना है आपको, खरीदना क्या है आपको, पीतल का कोई भी सामग्री खरीदना है, चाहे पीतल का चम्मच ही क्यों ना हो। अगर आपके पास खरीदने की कोई भी चीज़ का क्षमता नहीं है तो आप जो है पीतल का चम्मच भी खरीद सकते हैं। आप ना कुछ तो कम से कम जो है एक नया झाड़ू जरूर खरीद के लाएं। अगर यदि आप एक नया झाड़ू खरीद के लाते हैं तो आपके घर में जो है धन धन से भर देता है, क्योंकि झाड़ू लक्ष्मी का प्रतीक है और उस दिन झाड़ू खरीदना अति आवश्यक है। और ज़्यादा हो सके तो कम से कम Dhanteras के दिन धनिया जरूर खरीद के लाइए। अगर यदि आप धनिया खरीद करके लाते हैं तो आपके जीवन में धन से भर देगा। उस धनिया का प्रयोग आप जो है खाने वाला में, खाने वाले जिसमें आप धनिया जिससे निकाल निकाल कर खाते हैं उसमें डाल दीजिए और उसी में मिलाते जाइए। कभी भी धनिया ख़त्म नहीं होना चाहिए। आपके घर में कभी भी धन की कमी नहीं होगा। अगर आप हमारी इन बातों से सहमत हैं तो आप जो है Dhanteras के दिन ऐसा प्रयोग करें। मैंने इसलिए एडवांस में जो है आप लोगों को ठीक आज से आने वाला दिन Dhanteras आपका मनोकामना और पूरे साल जो है आपकी धन में वृद्धि कर दे, ये मेरा माँ काली से, माँ काली से मैं विनती कर रहा हूँ ताकि आप सभी को जो है धन्य धन से भर दे। अगर हमारी माँ काली की पूजा में और माँ काली की वेदी बनाने में, माँ काली की जो वेदी बनेंगे, वेदी पे जो है चार ठाकुर, चार मूर्ति, एक सरस्वती जी, लक्ष्मी जी, गणेश जी, कार्तिक जी, चार ठाकुर और विराजमान होंगे इनके साथ में। उनमें अगर यदि आपको कोई भी सहयोग करना हो तो आप कर सकते हैं। जय माँ काली। आप सभी का मनोकामना पूर्ण हो। सहयोग करने के लिए आपको मेरे पास आने की कोई आवश्यकता नहीं है। आप मेरे चैनल में जाइए, डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर रहता है, वही नंबर मेरा फ़ोन पे नंबर है, वही नंबर मेरा गूगल पे है, वही मेरा जो है, वही उसी वही उसी नंबर पर जो है आप अपना वहाँ से योगदान दे सकते हैं घर बैठे और अपना जो है माँ काली का आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं, ताकि माँ काली का जो है अच्छी तरह से पूजन और आपको जो है माँ काली का आशीर्वाद यहाँ से भेजा जा सकता है। मैं आपको लाइव भी दिखाऊंगा, लाइव भी दिखाएंगे माँ काली के पूजा का। आप लोग लगे रहिएगा आप मेरे चैनल में। जय श्री राधे, राधे राधे, जय माँ काली। आप सभी का मनोकामना पूर्ण।